Hello student, welcome to back my YouTube channel dk life study में आपका स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड, जैसा कि देख सकते हैं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो सत्र बाईस चौबीस के लिए फ्रेंड, वह देख सकते हैं ओ एफ एस एस के माध्यम से जो देख सकते हैं फ्रेंड, तीनों मेरिट लिस्ट का आधार पर एडमिशन की प्रक्रिया को समाप्त कर लिया गया है। और ऐसे में देख सकते हैं काफ़ी सारा स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर रजिस्ट्रेशन कब से शुरू होने वाला है। तो चलिए पूरी जानकारी देने वाले हैं फ्रेंड। तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दे और हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं फ्रेंड तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि पल पल की अपडेट यहाँ से मिलती रहेगी। तो चलिए जैसा कि देख सकते हैं कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जो सत्र बाईस चौबीस के लिए जो देख सकते हैं फ्रेंड, तीनों मेरिट लिस्ट के आधार पर इंटरमीडिएट कक्षा में नामांकन की प्रक्रिया को समाप्त कर लिया गया है। और देख सकते हैं स्पोर्ट एडमिशन का भी डेट यहाँ पे ख़त्म हो गया। काफ़ी सारा स्टूडेंट स्पोर्ट एडमिशन नहीं ले पाए हैं, तो मैं उनको बता दूं फ्रेंड, देख सकते हैं काफ़ी सारा स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि सर हमारा एडमिशन नहीं हुआ है, क्या करें, हमारा एडमिशन करवा दीजिए। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड कि हमारा डिस्ट्रिक्ट है जो पटना है फ्रेंड, और पटना में ही सेंटर देगा। आप लोग का एडमिशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए फ्रेंड, क्योंकि आपका जो देख सकते हैं आप लोग पहले ध्यान से देख लीजिए वीडियो, उसके बाद ही आप एडमिशन के लिए यहाँ पे देख सकते हैं कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए जैसा कि देख सकते हैं फ्रेंड कि काफ़ी सारा स्टूडेंट का जो देख सकते हैं एडमिशन छूट गया है, तो छूट गया है फ्रेंड, तो मैं उनको बता दूं कि पटना में ही आपका एडमिशन हो सकता है। अगर आप चाहते हैं पटना में एडमिशन लेना तो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और आपका सेंटर भी पटने में जाएगा फ्रेंड। और यह सरकारी कॉलेज नहीं बल्कि प्राइवेट कॉलेज है, किन्हीं के थ्रू एडमिशन होता है फ्रेंड। बहुत सारे टीचर हैं जो हमारे संपर्क में आते हैं, उनके द्वारा आपका एडमिशन हो सकता है। हालांकि देख सकते हैं आपका सेंटर पटना में ही रहेगा फ्रेंड, और जानते हैं कि पटना में किस तरह से एग्ज़ाम होता है। तो चलिए अगर आप एडमिशन के लिए तैयार हैं फ्रेंड तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे। काफ़ी सारा स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर एडमिशन नहीं हुआ है, करवा दीजिए। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड कि पटना में ही आपका एडमिशन होगा और पटना में ही आपका सेंटर रह सकता है। तो चलिए अब तक की सबसे बड़ी जानकारी यहाँ पे निकल कर आया है फ्रेंड कि जो स्टूडेंट छूट गए हैं स्पोर्ट नामांकन में वह एडमिशन ले सकते हैं। उनका देख सकते हैं फ्रेंड हमारे द्वारा ही कराया जाएगा और आप लोग खुद आकर उसी कॉलेज में आप लोग दाखिला ले सकते हैं, जहां पर हम आपको कॉन्टेक्ट नंबर देंगे फ्रेंड। तो चलिए देख सकते हैं, हालांकि काफ़ी सारा स्टूडेंट पूछ रहे थे कि सर रजिस्ट्रेशन कब से शुरू होने वाला है, तो चलिए इसी पर आज वीडियो लेकर आए हैं फ्रेंड कि आखिर रजिस्ट्रेशन कब से शुरू होने वाला है। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड, हालांकि देख सकते हैं कि जो मेरिट लिस्ट है उसके आधार पर तीनों मेरिट लिस्ट की प्रक्रिया को कंप्लीट कर लिया गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड, स्पोर्ट नामांकन का भी प्रक्रिया को समाप्त कर लिया गया है। देख सकते हैं काफ़ी सारा स्कूल कॉलेज में स्पोर्ट नामांकन बंद कर दिया गया है फ्रेंड। तो देख सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन कब से शुरू होने वाला है। तो चलिए देख सकते हैं काफ़ी सारा कमेंट में यही आ रहा था कि सर रजिस्ट्रेशन पर वीडियो लेकर आए। तो मैं आपको बता दूं फ्रेंड कि रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया बहुत ही जल्द शुरू होने वाली है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति हालांकि अभी ऐसी कोई भी नोटिस नहीं निकाली है, लेकिन देख सकते हैं जो हाई स्कूल के कुछ टीचर हैं फ्रेंड, उनके द्वारा ही हम जानकारी लेकर आप तक यहाँ पर देते हैं। तो देख सकते हैं हाई स्कूल के काफ़ी सारा टीचर थे जिन्होंने बताया कि अगले महीना में रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया बहुत ही जल्द शुरू होने वाला है। सत्र बाईस चौबीस के लिए आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड, सत्र बाईस चौबीस के लिए बहुत ही जल्द नवंबर में रजिस्ट्रेशन शुरू करने जा रहा है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति। अगर आप 2022-24 में एग्ज़ाम देने वाले हैं तो उनके लिए यहाँ पे काफ़ी ही देख सकते हैं बहुत ही बड़ा जानकारी निकल कर आई है कि नवंबर के हो सकता है फर्स्ट वीक में शुरू कर दिया जाए फ्रेंड, क्योंकि देख सकते हैं अभी हालांकि देख सकते हैं काफ़ी सारा स्टूडेंट का एडमिशन नहीं हो पाया है। तो उनसे मैं यही कहूँगा फ्रेंड कि अगर आप पटना में एडमिशन के लिए तैयार हैं तो हमसे आप कांटेक्ट करें, आपके एडमिशन हो सकता है और सेंटर भी पटने में देगा फ्रेंड। हालांकि देख सकते हैं हज़ार या पंद्रह सौ रुपये ज़्यादा लग जाए, लेकिन आपका सेंटर पटना में ही रहेगा। अगर आप आर्ट्स कॉमर्स साइंस किसी भी स्ट्रीम से आप लोग एडमिशन लेना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपकी सहायता ज़रूर करेंगे। तो चलिए देख सकते हैं फ्रेंड, रजिस्ट्रेशन के लिए काफ़ी सारा स्टूडेंट कमेंट किए थे। तो रजिस्ट्रेशन अभी हालांकि इसका कोई भी डेट जारी नहीं किया गया है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से। हालांकि देख सकते हैं काफ़ी सारा जो टीचर से बातचीत करने के बाद यह जानकारी निकल कर आया है फ्रेंड कि देख सकते हैं कि इस महीना के बाद रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को शुरू कर लिया जाएगा। हालांकि देख सकते हैं टीचर जो जानते होंगे तभी हम लोग को जानकारी देते हैं फ्रेंड, क्योंकि देख सकते हैं आपको जो जानकारी दिया जाता है वह टीचर के द्वारा ही दिया जाता है फ्रेंड। ऐसे नहीं कि हम बता दिए कि इस दिन एडमिशन होगा, रजिस्ट्रेशन होगा, नहीं फ्रेंड, क्योंकि देख सकते हैं बिहार विद्यालय परीक्षा समिति और हाई स्कूल के टीचर के द्वारा ही यह न्यूज यह न्यूज निकाला जाता है तभी हम आपको यहाँ पे जानकारी देते हैं। तो चलिए उम्मीद करते हैं फ्रेंड कि आप लोग समझ गए होंगे। जो स्पोर्ट एडमिशन लेना चाहता है पटना में तो कांटेक्ट कर सकते हैं, आपका एडमिशन पटने में ही होगा फ्रेंड और आपका सेंटर भी पटना में ही जाएगा। तो चलिए उम्मीद करते हैं कि आप लोग समझ गए होंगे। तो वीडियो को लाइक शेयर करें फ्रेंड, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, ताकि देख सकते हैं फ्रेंड बहुत ही जल्द रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू होने वाला है, क्योंकि इस महीना के बाद ही जो देख सकते हैं नवंबर के फर्स्ट वीक में हो सकता है रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को शुरू कर लिया जाए। तो चलिए रजिस्ट्रेशन शुरू होते ही वीडियो को प्रोवाइड करवा दिया जाएगा फ्रेंड। तो चलिए आज के लिए इतना ही फ्रेंड, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।